नमस्ते दोस्तों, CookWithShrutika में आपका फिर से एक बार स्वागत है। स्ट्रीट स्टाइल स्पेशल रेसिपीज़ में आज हम बनाने वाले हैं Paneer Tikka Subway Sandwich। तो सबसे पहले हम बनाते हैं Paneer tikka. तो उसके लिए दही में मैंने सारे मसालों को मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है। और ये मैंने Paneer के क्यूब्स लिए हैं, वो मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अभी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे Paneer को ये सारा मसाला लगना चाहिए अच्छी तरह से, इसलिए हम इसको मैरिनेट करेंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तो Paneer मैरिनेट हो चुका है। अभी हम पैन में लेंगे तेल और उसमें ये Paneer को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता। तो आप देख सकते हो कि Paneer अभी पक रहा है और अभी Paneer पूरी तरह से तैयार हो चुका है। तो ये Paneer tikka तैयार हो गया है अपना। अभी मैंने ये Subway का बन लिया है, ये गेहूँ का ब्रेड है। इसको अभी हम बीच में से इस तरह से काट लेंगे नाइफ़ की सहायता से। और ये इस तरह से ब्रेड के ऊपर अभी हम सबसे पहले लगा देंगे बटर। मैंने बटर को थोड़ा सा मेल्ट करने रखा था, बहुत ज़्यादा मेल्ट हो गया ये। तो सिर्फ बटर को स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद Mint मेयो को हम इसको इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे और फिर एक एक करके अभी सारी सब्जियां डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने डाला है लंबा कटा हुआ प्याज, फिर लंबा कटा हुआ टमाटर डाला है मैंने। इसके बाद हम डालेंगे लंबा कटा हुआ कटी हुई शिमला मिर्च, फिर पत्ता गोभी, फिर बहुत सारा लेट्यूस मैं डालने वाली हूँ। ये इंग्लिश पत्ता गोभी आप इसको बोल सकते हो। ये बहुत अच्छा लगता है सैलड वगैरह में, सैंडविचेस में। और ये मैंने sweet corn को नमक डाल के बॉईल करके रखा है, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। आप आपकी पसंद की कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हो। और फिर आखिर में मैं इसमें डाल रही हूँ जो Paneer tikka हमने बना के रखा था, वो हम इस पर अरेंज कर लेंगे। आप हेलेपिनो और ब्लैक ऑलिव्स ये भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। तो Paneer tikka मैंने डाल दिया है। अभी हम इसके ऊपर सॉस डालेंगे।
मैं इसमें Tandoori मेयो और चीज़ी सॉस मेरे पास है, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। Mint मेयो मैंने पहले ही डाल दिया था, तो इस तरह से कोई भी आप आपका पसंदीदा सॉस आप इसमें डाल सकते हो। फिर मैं इसके ऊपर रख रही हूँ ये चीज़ स्लाइस, जो नॉर्मल चीज़ स्लाइस अपना होता है उसको ही मैंने बीच में से काट लिया है और वो मैं इस तरह से इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ। अभी हम इसको अच्छे से बंद कर लेंगे और इसको माइक्रोवेव कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए, ताकि ये चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए Subway sandwich हमारा तैयार हो चुका है। इसको अब हम बीच में से काट लेंगे ताकि ये खाने के लिए आसान हो जाए।
आप भी घर पे इसको ज़रूर बनाइए और इसका आस्वाद लीजिए, बहुत ही हेल्दी है और आसान है बनाना। तो ये रेसिपी अगर आपको ज़रा भी पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और CookWithShrutika को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।